मोधी 2.2 ने सत्ता संभालते ही मानों अपने पहले कारेकाल से भी तेजी से काम करने के ठानली है तभी तो सत्ता में आते ही सबसे पहले तो भारत के अन्यदाता के मुश्किलों को आसान किया अपनी पहली गाबिनिट बैठक में किसानों के लिए पेंशन योजना की शुरुआत कर दी प्रधानमंत्री पेंशन योजना के तहट गरीब किसानों को 3,000 रुपे पेंशन देने को मनजूरी दी और अब उसके बाद छोटे कारोबारियों के लिए मोधी सरकार तौफा लेकर आई है यानि कि अगर आप छोटे कारोबारी हैं और कर्स के बोज तले दबे हुए हैं तो अब आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है क्योंकि मोधी सरकार ने आपके कर्स को चुकाने का बड़ा प्लान बना लिया है सरकार ने Insolvency and Bankruptcy Code के तहत छोटे कर्स धारकों का कर्स माफ करने की योजना बनाई है ये योजना IBC के Fresh Start प्रावधानों के तहत बनाई गई है जिसके तहत देश के लाखों लोगों को फायदा होने वाला है Corporate मामलों के सचेव श्रीनिवास के मताबिक देश में अभी कई लोग ऐसे हैं जिनके पास कर्स चुकाने का पैसा नहीं है जिसके चलते कई लोग मौत को गले लगा रहे हैं आत्म हत्या कर रहे हैं छोटे कारोबारी ऐसा ना करें इसके लिए सरकार Micro Finance इंडस्ट्री से बाग कर रही है साफ किया गया है कि ये लोग माफी वेक्तिगत दिवालियपन से जुड़े मामलों में ही दी जाएगी जो कि आर्थिक रूप से कमजोर, गरीब और दबे हुए तबके को ही ज्यादा परिशान करती है हलंकि इसका लाब पाने के लिए कुछ शर्ते भी तैकी गई है अगर नियमों का सही तरीके से पालन किया गया तब ही मोधी सरकार कि इस योजना का फायदा छोटे कर्जधारकों को मिल सकेगा अब आपको शर्ते बताते हैं कि किन शर्तों को पूरा करना होगा सबसे पहले तो लोन माफी योजना के लाभार्ती की वार्शिक औसत आए 60,000 रुपे से ज्यादा नहीं होनी चाहिए कर्जधारक के पास असेट्स की सकल वैल्यू 20,000 रुपे से ज्यादा नहीं होनी चाहिए लाभार्ती पर कर्ज की कुल राशी 30,000 रुपे से ज्यादा नहीं होनी चाहिए लाभार्ती के पास अपना खुद का आवास भी नहीं होना चाहिए ये कुछ शर्ते हैं अगर इन शर्तों को कर्ज धारक पूरा करता होगा तब ही उसे मोधी सरकार की इस योजना का लाभ मिल पाएगा अब आपको इस योजना से जुड़ी एक और एहम बात बताते हैं वो ये कि अगर किसी भी वेक्ती ने एक बार सरकार की योजना का लाभ ले लिया तो आने वाले 5 साल तक इसका लाब नहीं ले पाएगा आने वाले 3 से 4 साल में सरकार शेत्र में और नए बदलाव कर सकती है फिलहाल इस योजना को राश्ट्री इस्तर पर लागू करने में ही सरकार को अभी करीब 4 साल का समय लग सकता है क्योंकि इसके लिए सरकार को करीब 10 हजार करोड रुपे का इंतिजाम करना होगा बता दे कि अगर कोई शक्स स्कीम का लाब नहीं लेना चाहता है तो उसके पास इस योटना का फैदा नहीं उठाने का भी विकल्प रहेगा क्योंकि संबब है कि लोग कर्ज माफी के आप्शन को क्रेडिट हिस्टरी पर असर से जोड़ कर देखें इसके लिए इंसॉल्वेंसी और बैंकरप्सी कोड आईबीसी यानि दिवालिया पन कानून में भी बदलाव किया जा सकता है अभी दिवालिया कानून में छोटे कर्जदारों के लिए अलग से कोई नियम नहीं बनाया गया है